कनीना में हुए बस हादसे के बाद शिक्षा मंत्री खुद अस्पताल पहुंची है, घायलों का हालचाल जानने के लिए उनसे बातचीत करते हैं। मैडम, क्या कुछ जानकारी अब तक आपको मिली है?
मेरे पास जो जानकारी आई है कि आज छुट्टी के दिन स्कूल चल रहा था, जो पूरी तरह से गैरकानूनी एक्टिविटी है इनकी। दूसरा, जानकारी के मुताबिक कि जो व्यक्ति बस चला रहा था शायद उसने शराब पी रखी थी और जो गाड़ी है पेड़ से टकराई, जिसमें 7 या 8 बच्चों की कैजुअलिटी हुई है। इस हॉस्पिटल में 12 बच्चे एडमिट हैं, जिसमें 4 बच्चे आईसीयू में हैं और 2-1 बच्चे थोड़ा अभी हालात के मुताबिक थोड़ा सीरियस है, पर जान को खतरा नहीं है ऐसा डॉक्टर बता रहे हैं। वो कह रहे हैं जैसे किसी को थोड़ी चोट ज़्यादा आई है तो उसका सर्जरी हो सकती है और वो टाइम लेगा थोड़ा ठीक होने में। तो ये यहाँ के हालात हैं।
किस किस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई इस वक्त आप लोग करने वाले हैं?
जिस जिसने कानून तोड़ा उन सब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी।
स्कूल जो संचालक है, आज स्कूल की क्योंकि छुट्टी थी उसके बावजूद स्कूल खोला था, तो क्या उनकी मान्यता रद्द की जाएगी या उनके खिलाफ कोई कानूनी एक्शन लिया जाएगा?
उनको शो कॉज नोटिस दे दिया गया और बिल्कुल कार्रवाई होगी। यही
बिल्कुल, तो शिक्षा मंत्री खुद पहुंचे हैं रेवाड़ी के अस्पताल में और इसके बाद वो शायद घटनास्थल पर भी पहुंचेंगी। क्या आप घटनास्थल भी जाने वाले हैं?
मैं जाऊंगी अभी जहां बच्चों का पोस्टमार्टम होना है, अभी जाऊंगी जहां वहां पर।
बिल्कुल, तो शिक्षा मंत्री का कहना है कि वो अब यहाँ से सीधे जो घटनास्थल है वहाँ पर भी जाएंगे और जहाँ पर बच्चों का पोस्टमार्टम किया जा रहा है वहाँ पर भी जाएंगे और परिजनों से भी मुलाकात करेंगी। अभी तक उनका ये दावा है कि आने वाले समय में ना सिर्फ ड्राइवर के खिलाफ कार्रवाई होगी बल्कि जो स्कूल संचालक है उसके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि आज छुट्टी का दिन था और बावजूद इसके स्कूल को खोला गया था, जिसके चलते एक बड़ा हादसा हुआ और 6 छात्रों की मौत हो गई। कनीना में हुए बस हादसे के बाद शिक्षा मंत्री खुद अस्पताल पहुंची है, घायलों का हालचाल जानने के लिए उनसे बातचीत करते हैं। मैडम, क्या कुछ जानकारी अब तक आपको मिली है?
मेरे पास जो जानकारी आई है कि आज छुट्टी के दिन स्कूल चल रहा था, जो पूरी तरह से गैरकानूनी एक्टिविटी है इनकी। दूसरा, जानकारी के मुताबिक कि जो व्यक्ति बस चला रहा था शायद उसने शराब पी रखी थी और जो गाड़ी है पेड़ से टकराई, जिसमें 7 या 8 बच्चों की कैजुअलिटी हुई है। इस हॉस्पिटल में 12 बच्चे एडमिट हैं, जिसमें 4 बच्चे आईसीयू में हैं और 2-1 बच्चे थोड़ा अभी हालात के मुताबिक थोड़ा सीरियस है, पर जान को खतरा नहीं है ऐसा डॉक्टर बता रहे हैं। वो कह रहे हैं जैसे किसी को थोड़ी चोट ज़्यादा आई है तो उसका सर्जरी हो सकती है और वो टाइम लेगा थोड़ा ठीक होने में। तो ये यहाँ के हालात हैं।
किस किस के खिलाफ कानूनी कार्रवाई इस वक्त आप लोग करने वाले हैं?
जिस जिसने कानून तोड़ा उन सब के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी।
स्कूल जो संचालक है, आज स्कूल की क्योंकि छुट्टी थी उसके बावजूद स्कूल खोला था, तो क्या उनकी मान्यता रद्द की जाएगी या उनके खिलाफ कोई कानूनी एक्शन लिया जाएगा?
उनको शो कॉज नोटिस दे दिया गया और बिल्कुल कार्रवाई होगी। यही
बिल्कुल, तो शिक्षा मंत्री खुद पहुंचे हैं रेवाड़ी के अस्पताल में और इसके बाद वो शायद घटनास्थल पर भी पहुंचेंगी। क्या आप घटनास्थल भी जाने वाले हैं?
मैं जाऊंगी अभी जहां बच्चों का पोस्टमार्टम होना है, अभी जाऊंगी जहां वहां पर।
बिल्कुल, तो शिक्षा मंत्री का कहना है कि वो अब यहाँ से सीधे जो घटनास्थल है वहाँ पर भी जाएंगे और जहाँ पर बच्चों का पोस्टमार्टम किया जा रहा है वहाँ पर भी जाएंगे और परिजनों से भी मुलाकात करेंगी। अभी तक उनका ये दावा है कि आने वाले समय में ना सिर्फ ड्राइवर के खिलाफ कार्रवाई होगी बल्कि जो स्कूल संचालक है उसके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई की जाएगी, क्योंकि आज छुट्टी का दिन था और बावजूद इसके स्कूल को खोला गया था, जिसके चलते एक बड़ा हादसा हुआ और 6 छात्रों की मौत हो गई।